इराकी हुकूमत ने मुल्क के जादतर हिस्सों को दाइश से किलियर कराने का एलान कर दिया है। आखरी मरले में दाखिल हो चुकी है। ये बहुत छोटा इलाका भी दाइश के हाद से निकल रहा है। दाइश के जंगजू आखरी हर्वे के तौर पर टैंकों और खुदकुश हमलावरों का बेदरेव इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन उन्हें कामिया भी नहीं मिल रही है। आप माहर है बेनर अक्वामी अमूर बहुत बहुत शुक्रिया। ये बताइए कि मौसल समेथ हर जगा पर दाइश को शिकस्त हो रही है। तो इसका ये मतलब लिया जाए कि अब दाइश और इसके नजरिये का मकमल खात्मा हो जाएगा। लेकि तीन साल पहले दाइश ने अपने कदम जमाय थे शाम में भी और इराक में भी। लेकिन आइस्ता इस्ता वो पीछे हटते गए और खासता पर इराक की अगर हम बात करें तो उसमें रमादी से पहले इनको हराया गया फिर फरूज़ा से हराया गया और मौसल फिर आखरी एक बड़ा शहर रह गया था जिसमें बड़ी घमसान की लड़ाई हुई। लेकिन आखरकार इनको वहां पे शकिस्त हुई जिसमें इरानी दस्तों का बहुत बड़ा हाथ है उसमें अमरीकी तयारों ने भी जंगे ने हिसा लिया था तो वो अब तो काफी हद तक पीछे हट गये हैं कहीं कहीं उनकी पाकिछ जरूर होंगी। यहां से जब वो पीछे हटते हैं तो फिर सर्फ एक ही उनका रह जाता है रका वो है शाम में जहां उन्होंने दारों खिलाफा अपना बनाया था तो रका के उपर भी तुर्क फॉजें और कुर्द ये मिलकर अनकरी भी वहां पे शदीद का रुआई करने लगें इसके बा खबरें आई थी अब रूस के बाद एरान ने भी उन खबरों की तस्दीक कर दिया तो इसका मतलब ये समझा जाए कि दाइश का हकी तोर पर अब वजूद नहीं रहा जब लीडर्स मारे जाते हैं और खास तर पर ये सिंबल्स होते हैं जब लीडर आइकॉंस होते हैं तो फिर उससे बहुत फरक पड़ता है जो के नीशे के रैंक्स हैं वो दिल छोड़ देते हैं या वहाँ पे कंट्रोल चुके नहीं होता मरकजी तो वो तितर वितर हो जाते हैं कौरिनेट नहीं कर पाते अपनी जो फोर्सेस हैं उनको अटैक्स को स्टेटिजी को और टैक्टिक्स को तो इसलिए अगर तो उनके जो लीडर हैं बगदादी सहाब वो मारे जा चुके हैं जंग में जिसां कि कहा जा रहा है चुके वो नमाया नहीं हैं सामने नहीं आ रहे तो ख्याल किया जा रहा है तो फिर इससे तो बिलकुल दाइश खत्म हो जाएगी अगर वो ना भी मारे जाएं तो फिर भी नीचे तक इतनी वहां पे उनको शक्रिस्त हो चुकी है अच्छा प्र किया जो शाम और मश्रक वुस्ता में जजारी खून रेजी है इसका क्या खात्मा हो जाएगा कि किसी नई हम देखने हैं ग्रेट गेम का कोई नक्ता आगाज हो सकता है देखिए अदाइश जिसना खत्म हो रही है रहमें लग रहा है कि अलाका बहुत सा उन से ले लिया गया है और वो काफी रस्पाई की तरफ जा रहे हैं तो उससे शाम में तो खाना जंगी उस तरह कम नहीं होगी अलबता इराक में हम कह सकते हैं कि फिर हकूमत का और फाज का टोटल कंट्रोल हो जाएगा शाम में इसलिए कि वहां पे और भी ग्रोथ है जो के शामी हकूमत के खिलागाफ लड़े थे ये तो उनकी लड़ाई की वज़े से एक खला पैदा हुआ जिससे दाइश पहले अलकाइदा वाले आए फिर अलकाइदा की एक शाख निकली जिसको हम दाइश कहते हैं और उन्हों ने भी उस जंग में हिस्सा लिना शुरू कर दिया चुक्के सबस्दा मुनस्जम बोखे बहुत अहम नुक्चनार में कबाईली अमाईदीन से मुलाकात के दौरान आर्मी चीफ ने ये कहा कि पाक अफ़ान सरहत के साथ दाइश कदम जमा रही है तो क्या हम इसका मतलब ये लें कि दाइश शाम से अब अफ़ानिस्तान मुनतक्ल हो रही है ये बात चाहिए कि ये हमें नहीं भूलना चाहिए कि अफ़ानिस्तान के ओपर अमरीकी और नेटो फॉजें काबिस हैं भी अपने आप को ये कहना शुरू करते हैं जी हमरा दाइश के साथ तालुक है जिसको हम फ्रंचाइस कहते हैं वो फ्रंचाइस बन जाती है लेकिन उनकी एक जिद है बहुत बड़ी और वो है तालिबान तालिबान उनको कभी भी कदम नहीं जमाने देंगे अलबता अगर अमरीकन तालिबान को मारना बंद करें उनके साथ मुझारात करें उनके साथ बाचीत करें एक मेज के अपर बैठें तो फिर तालिबान शुक्रिया बहुत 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 शुक्री में